मैंने इस वीडियो में कहा था कि Moto Razr 40 Ultra आज भी वैल्यू फॉर मनी डील है और Benchmark test के रिजल्ट देखकर मैं 100% श्योर हूं कि आपको आज की डेट में भी Moto Razr 40 Ultra ही खरीदना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर हम परफॉर्मेंस को कंपेयर करें तो Moto Razr 40 Ultra आज भी एक बढ़िया फ्लिप फोन है और ये बात मैं वीडियो के अंत तक साबित भी कर दूंगा। अब हर वीडियो में फोन का antutu score और सीपीयू थ्रॉटलिंग दिखाकर ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, पर यकीन मानिए इन स्कोर को अगर आप लोग अच्छे से समझ लो तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपके लिए कौन सा बढ़िया फोन हो सकता है ये आप फाइनलाइज कर सकते हो। Benchmark test में फोन के हर एक कंपोनेंट को अच्छे से निचोड़ कर टेस्ट किया जाता है और उसी का रिजल्ट नंबर के फॉर्म में हमारे सामने आता है। antutu score phone के हर एक कंपोनेंट का अलग-अलग होता है, जैसे सीपीयू, जीपीयू, मेमोरी, यूएक्स, इन सारे कंपोनेंट का एक ओवरऑल antutu score निकालकर हमें अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियोस में बता दिया जाता है। पर ओवरऑल antutu score कभी भी हमारे फोन के लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस को डिफाइन नहीं कर सकता, इसीलिए हमें फोन के हर एक antutu score को गौर से देखना जरूरी होता है। Razr 50 ultra और Razr 40 ultra का ओवरऑल antutu score आप लोगों को पता ही होगा, फिर भी यहाँ मैं एक बार बता देता हूँ। Razr 50 ultra का ओवरऑल antutu score 12,11,214 आता है और Razr 40 ultra का ओवरऑल antutu score 10,63,156 आता है। अब ये स्कोर देखकर प्लीज नीचे कमेंट मत कर देना कि भाई इस बंदे ने मुझे 13 लाख बताया, उस बंदे ने 14 लाख बताया। antutu score मेजर करने के लिए मार्केट में बहुत सारे ऐप्स और वेबसाइट आते हैं। ये स्कोर मैंने नैनो रिव्यू वेबसाइट से लिया है और इसका टूल मैक्सिमम क्रिएटर्स अपने फोन को टेस्ट करने के लिए यूज करते हैं। पर डोंट वरी, किसी और टूल से भी अगर आप कैलकुलेट करोगे तो antutu score दोनों फोन का लगभग आसपास ही आने वाला है। अब ओवरऑल antutu score जिन कंपोनेंट से बनता है उनके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले सीपीयू antutu score को हम देखेंगे। Razr 40 Ultra में सीपीयू antutu score 3,33,214 आता है। On other hand Razr 50 Ultra के अंदर 3,12,497 आता है। जैसा कि मैंने कहा था कि असली परफॉर्मेंस हमेशा अंदर छुपा हुआ होता है और सीपीयू antutu score देखकर तो ये साफ ही है कि Razr 40 Ultra Razr 50 Ultra से आगे है। और हाँ, सीपीयू ही हमारे फोन का वो मेन कंपोनेंट होता है जहां सारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस किए जाते हैं और हमारे प्रोसेसर को अच्छे से यूटिलाइज किया जाता है। अगला स्कोर है जीपीयू antutu score. अब देखिए यहाँ पे हमारे फोन की ग्राफिक्स प्रोसेसिंग कैपेबिलिटीज चेक की जाती है और हाँ, ये स्कोर गेमर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वहीं पे हमारे फोन के 2D और 3D graphics render किए जाते हैं। इसी के साथ वीडियो एडिटर्स के लिए भी ये स्कोर सबसे इंपॉर्टेंट होता है और साथ ही में फोटो प्रोसेसिंग के लिए भी जीपीयू antutu score important होता है। Razr 50 ultra में three lakh thirty five thousand one sixty score आता है और Razr 40 ultra में three lakh ninety seven thousand nine seven three, मतलब लगभग 3 लाख के आसपास पकड़ लो। अब दोनों फोन के अंदर 35,000 का फर्क है, तो photo processing ability, graphics processing ability दोनों फोन के अंदर आपको लगभग सेम ही मिलने वाली है। मेमोरी antutu score में रैम और रोम की read and write speed test की जाती है। Razr 40 ultra में two lakh sixteen thousand nine seven nine score आता है और Razr 50 ultra में three lakh ten thousand two six zero score आता है। अगला स्कोर है यूएफ स्कोर। अब यहाँ पे फोन का डाटा प्रोसेस होने के बाद आउटपुट कैसा दिखता है ये टेस्ट किया जाता है। जैसे एक आधा फोटो फोन ने प्रोसेस किया तो वो आउटपुट में कैसा दिख रहा है, फोन का यूजर एक्सपीरियंस कैसा है, ये यहाँ पे अच्छे से टेस्ट किया जाता है। Razr 50 ultra का two lakh fifty three thousand two nine seven score आता है और Razr 40 ultra में two lakh fourteen thousand nine nine zero आता है। यूजर एक्सपीरियंस में दोनों ही फोन आसपास है। अब आता है सीपीयू थ्रोटलिंग स्कोर। यहाँ हमारा डिवाइस कितने लंबे समय तक स्टेबल एंड स्टेडी परफॉर्मेंस दे सकता है, इसे अच्छे से टेस्ट किया जाता है। सीपीयू थ्रोटल हमेशा सिंगल कोर और मल्टी कोर के ऊपर टेस्ट किया जाता है। Razr 50 ultra के अंदर सिंगल कोर में स्कोर 1960 आता है, मल्टी कोर में 4917 आता है और सीपीयू थ्रोटलिंग यहाँ पे 66% है। On other hand Razr 40 Ultra में सिंगल कोर के अंदर 1860 स्कोर आता है और मल्टी कोर में 4658 आता है और सीपीयू थ्रोटलिंग यहाँ पे 65% है। अब सीपीयू थ्रोटलिंग के रिजल्ट देखने के बाद साफ साफ है भाई, यहाँ पे लॉन्ग टर्म के परफॉर्मेंस के लिए दोनों फोन में उतना ज्यादा डिफरेंस नहीं है। लगभग आपको सेम ही long term performance Razr 40 Ultra के अंदर भी मिलेगा और Razr 50 Ultra के अंदर भी मिलेगा। पर सीपीयू antutu score को तो आपने पहले देखा ही है और यहाँ पे Razr 40 Ultra बाजी मार जाता है और सीपीयू हमारे फोन का धड़कता दिल होता है और इसके कंपटीशन में Razr 50 Ultra हार जाता है। ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछोगे कि भाई लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस के लिए कौन सा फोन अच्छा है, तो मैं आंख बंद करके आज की डेट में भी Razr 40 Ultra को खरीदने के लिए कहूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये वैल्यू फॉर मनी डील है। जी हाँ, 45,000 तक razr 40 ultra आज की डेट में हमें मिल रहा है। और razr 50 ultra महंगा फोन है, आप सभी को पता ही है, तो value for money deal Razr 40 ultra ही यहाँ पे बन के आती है। और यहाँ पे परफॉर्मेंस भी दोनों फोन में आपको सेम टू सेम मिलता है। At the end Moto Razr 40 Ultra मेरे हिसाब से विनर है। आपको क्या लगता है? आपके विचार मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइए और कोई सवाल हो गए तो वो भी पूछिए, मैं हर सवाल का आंसर यहाँ पे देता हूँ। टी थ्री अल्ट्रा के कैमरा सैंपल देखने के लिए ऊपर वाला वीडियो देखे और razr 50 ultra के कैमरा सैंपल देखने के लिए नीचे वाला वीडियो देखे। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।